नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल ऑनलाइन इस्टडी एड़ापर आज मैं आप लोगों के लिए बॉर्ड मास रूल पर आधारित कुछ क्वेस्चन लेके आया हूं जिसमें mathematics के ऐसे question जिसमें कई सारे operator एक equation में use होते हैं और पूछी जाती है कि इसकी values कितनी है SSC CZL का जिसको exam देना है उसके लिए बहुत important ये question हो जाता है क्योंकि ये question आपका सबसे ज़्यादा time लेने वाला है अगर आप इसके method को लगाने के method को अच्छे से नहीं जानते हो तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बिल्कुल आसान तरीके से इसको आसानी से solve किया जा सकता है प्लीज सब्सक्राइब और यूटूब चैनल online study at the also press the bell icon जिससे next वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिले अगरे बॉर्ड मास का मतलब क्या होता है सबसे पहले bracket of division multiplication addition और subtraction यह serial होता है इनको solve करने का ठीक है तो हम solve कैसे करेंगे हम bracket और off or division यह solve कर ले जाए बस question हमारा एक एक line में solve हो जाएगा ठीक है तो जो हमारे पास question लिखा होगा उसको हम सबसे पहले bracket of division को solve कर लेंगे एक line में जो question होगा उसको देखके bracket of division को solve करके हम लिख लेंगे देखिए कैसे हम solve करते हैं देखिए bracket of division को एक साथ में solve करना है जैसे कर रहे हैं वैसे करेंगे देखिए सबसे पहले लिखेंगे 2 into 3 divided by 2 off ठीक है, off भी इसी के साथ solve हो जाएगा तो 3 और गुणे में जो 2 है ठीक है, off यहाँ पर आया तो यह दोनों साथ में ही रहेंगे ठीक है, हमने जहाँ पर division है, वहाँ fraction लगा दिया अब फिर divided by 4 plus 4 plus 4 into 4 divided by 4 of 4 minus 4 divided by 4 into 4 ठीक है, यह पहला question होगी अब देखो एक line में कैसे इसका answer आजाता है ठीक है, 2 into 3, 2 into 3 से cancel हो जाएगा, उपर 2 बचेगा ठीक है, यह देखिए, 4 जोगे, 16, 16 से cancel हो गया ठीक है, अब यहाँ पर 4 था यह एक बचा है, 4 से 4 कट जाएगा एक बचेगा नीचे, उपर बचा है 2, 2 बटे एक इसका answer आजाएगा अगले में लिखा है, 5 divided by 5 of 5 into 2 plus 2 divided by 2 of 2, 2 into 2 into 5 minus, 5 minus 2 कितना होगा 3 होगा, bracket भी solve कर लेते हैं, तो वो 3 हो जाएगा 3 divided by 6 into 2, ठीक है, अब देखो 5 से 5 cancel हो जाएगा, ठीक है, और यह 2 से 2 cancel हो जाएगा और 3 से 1 cancel हो जाएगा, 3 और 2 मिलाके, यहाँ पर 1 बचेगा तो हमारा क्या है, यह आ गया है, 2 by 5 plus 5 by 2 minus 1 तो इसको एक लाइन में solve कर लीजे, तो 5 by 2 minus 1 कर देंगे तो यह 3 by 2 हो जाएगा, चाहे तो पहली लाइन के बाद यही direct ही लिख सकते थे हम लोग तो 2 का 2 गुना 4, और 5 का 3 गुना 15, 15, 4, 19 और नीचे आ जाएगा 10, 19 बटे 10 इसका answer हो जाएगा, ठीक है, अब देखिए अगला question तीसरे question में क्या लिखा है, 5 plus 3 upon 5 into 5, ठीक है, अब टोटल का भाग लगा हुआ है, टोटल का divide 4 into 4, 4 into 4, divided by 4 of 4, ठीक है, divided by 4 of 4 हो गया, plus, plus 4 divided by 4, into में 4, ठीक है, आफ आएगा तो दोनों साथ में आ जाएगे, into है तो जैसे गुड़ा होता है, वैसे गुड़ा होगा, ठीक है, into 4, अब आफ लगा है, तो फिर से गुड़ा हो जाएगा, 3 बटे, 6, गुड़े, 3, 5 से 5 यहां कैंसेल हो गया, उपर हमारा 8 बचा है, उपर 8 बच गया, यहां देखिए, 4 जोगे, 16, 16 से 16 कैंसेल हो गया, यह 4, तो यह हो जाएगा हमारा 5 और 3 से 3 कैंसेल हो जाएगा, यह आपका 5 अपन 6, नीचे 5 अपन, क्योंकि यहां पे 4 है, यह 1, 4 दने 5, और 5 बटे 6, ठीक है, तो और यह 6 उपर सबसे चला जाएगा, तो 8 उपर बना है, उपर बना है, 8 नीचे बना है, हमारा 5 बटे 6, ठीक है, तो यह 6 इसमें गुड़ा हो जाएगा, यह हो जाएगा, 48, 47, बटे 5 यही अंसर आजाएगा, अब हम एक बार पहले पचमा कोश्चन देख लेते हैं, फिर उसके बाद 4 बताएगे, क्योंकि यह पचमा इसी के जैसा कोश्चन हो रहा है, ठीक है, पांच बोटे 5 में में देखिए, क्या लिखा है, 16 डिवाइड़ बाई 4 और 4, ठीक 3 divided by 6 ठीक है? अब इसके बाद भी फिर divide हमें करना है तो divide जो करना है तो अगर वो simple जा आपको दिख रहा है कि एक छोटा सा division कहीं हमें दिख रहा है तो इसको देखिए हमारा क्या आएगा? इतना बटे में 2 divided by 32 ठीक है? 2 divided by 32 तो अगर कहीं पर ऐसा लिखा हो 1 बटे 2 बटे 32 तो इसको क्या लिख सकते हैं हम सीधा? 32 बटे 2 लिख सकते हैं अभी हम जो चोथा question हमारा छुटा है उसमें हम दिखाएंगी कि कैसे हमने division को हमें multiplication बना लेना है तो यहाँ भी हम multiplication बना लेंगे जो 2 upon 32 से हम भाग दे रहे थे वो 32 upon 2 से उसे गुड़ा कर देंगे ठीक है? तो यह आजाएगा 4 upon 4 से यह cancel हो गया पूरा 3 से 3 यह cancel हो जाएगा ठीक है? 16 और यह पूरा इसको काट देगा 6 एकदम उपर चला जाएगा यह 6 इसका answer आजाएगा ठीक है? तो ध्यान रखिएगा कुछ नहीं करना है एक लाइन में आपको off और division solve करना है अगली लाइन में answer ले लेना अब आते हैं चोथे question पे जो थोड़ा सा अलग लग रहा है आपको देखे क्या है? 21 बटे में 4, 5 ओके 20 और धनेक 21 बटे 4, भागे में 4, गुड़े 7 बटे 3 ठीक है? इतना है off अब इसका 8 बटे 9 times पूरे का bracket का 8 बटे 9 times है तो bracket की value यह है off 8 by 9, तो into 8 upon 9 हमने इसी time कर दिया off को into में बदलना है और division को fraction में तो question अगली line में easy हो जाएगा बहुत easy हो जाएगा, अब देखे fraction लगा हुआ है, fraction में क्या करना है 8 into 2 by 3 8 into 2 by 3 divided by 5 4 upon 5, तो यहाँ पर एक ही division के बाद कुछ नहीं है, तो divided by 4 upon 5 है, तो into हमने 5 upon 4 लिख दिया, जैसे कि पहले हमने किया था यहाँ into 5 upon 4 लिख दिया off मतलब गुणने 8 फिर से देखो, 8 upon 4 upon 5 off 2 by 3, मतलब दोनों को नीचे आना है, off अगर लगा है तो दोनों denominator में आएंगे, हम दोनों को पलट लेते हैं, तो यह 5 upon 4 लिख देंगे, इसको 3 upon 2 लिख देते हैं, ठीक है, कोई problem नहीं है, अगली line में answer है तुमारा ठीक है, बड़ा भले लग रहा हो लेकिन अगली line में देखना answer आ जाएगा अब देखो, यह 7 का यह 3 गुना, ठीक है 2 by 3, 2 by 3 से cancel, 3 by 2 से cancel हो गया ठीक, 4 इसको मिला के यहां पर तुमारा 4 बचेगा ठीक है, denominator में 16, देखो, यह 64 हुआ था 16 का 4 गुना 16, 16 को 64 से हमने काट दिया, 4 यहां बचा, ठीक है अब उपर देखे क्या बच रहा है, इस 4 से एकर हम इसको काटेंगे, 2 बचेगा यहां पर ठीक है, तो 2 upon 4 यहां पर बच रहा है, 2 upon 4 को हम क्या लिख सकते है, 1 upon 2 ठीक, और यह देखो, 3 एकदम उपर चला जाएगा, 3 एकदम उपर चला जाएगा तो 9 हो जाएगा, और 9 यहां पर denominator में है, तो 9 से यह पूरा कट जाएगा, बचा क्या है अब तुमारे पास, बचा नीचे बच रहा है, नीचे हमारा बच रहा है, 4, 5 और 5, 4, 5, 20, पंचे 100, और यहां पर 2 बचा है तो 1 बचे 2, बचे में 100, या 1 बचे 200 यही इसका answer हो जाएगा, ठीक है थोड़ा सा अलग question था, लेकिन देखो, यह भी आसानी से उसी method से हो गया कुछ नहीं करना है, आपको सबसे पहले off को multiplication में और fraction को सुरी, division को fraction में बदलना है, अगर यह हो जाता है तो उसके बाद question बहुत आसान हो जाएगा जैसे हुआ है, तो यह वीडियो अगर आपको पसंद आई, तो like, comment और share करना न भूले, और जो कल SSC season के exam देने जा रहे हैं, उनको जरूर share करिए यह वीडियो, क्योंकि उनके लिए, दो नमबर का सवाल लेए Thank you very much